Villain.
तो गाइस बहुत ही वायरल ट्रेंड है और इजी ट्रेंड है, आप कैसे एडिट कर सकते हैं हम आपको सिखाएंगे। तो सबसे पहले जो है गाइस आपने कैपकट ऐप को ओपन कर लेना है। अगर आपके पास कैपकट ऐप नहीं है तो ऑलरेडी आपको यह प्ले स्टोर में से मिल जाएगा। मज़ीद वीडियो को स्टार्ट करने से पहले गाइस हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इस तरीके की इंटरेस्टिंग वीडियो देखने को मेरे चैनल पर मिलते रहें। तो बहुत ही ज़्यादा न्यू वायरल ट्रेंड है ये, अगर आप भी क्रिएट करोगे तो आपकी वीडियो ज़रूर वायरल होगी। आपने न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करना है गाइस। न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करने के बाद ये वीडियो हम सेलेक्ट कर लेते हैं इस तरीके से। तो कुछ ही मिनट्स की ये वीडियो है, मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ गाइस। तो इस तरीके की जो है ये वीडियो है। अब यहाँ पर आप इस तरीके से ड्रैग कर लें इस वीडियो को। यहाँ पर जहाँ पर इसकी पिक पिक्स आ रही है गाइस, यहाँ पर पिक्स इसकी शुरू होती है, आपने यहाँ पर क्लिक करना है। इस तरीके से क्लिक करने के बाद गाइस अब इसे जो है आप स्प्लिट कर दें इसका हिस्सा। बाकी नेक्स्ट आगे इस तरीके से आ जाएं और जहाँ ये पिक्स ख़त्म हो रही है गाइस आप इसे इस तरीके से स्प्लिट कर दें। एंडिंग वाला जो वाटर मार्क है इसे डिलीट कर दें ताकि आपकी वीडियो के एंड में ये ना आ सके। अब गाइस आपने क्या करना है, इसी पिक्स पर जहाँ ये पिक्स शुरू हो रही थी यहाँ पर आपने इसे इस तरीके से स्टॉप कर देना है। अब गाइस आपने यहाँ पर नीचे आपको ओवरले का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक कर दें और ऐड ओवरले पर क्लिक कर दें। ज़्यादा मुश्किल तरीका नहीं है, ये आसान तरीका है। वीडियो लिखा है, फ़ोटो लिखा हुआ है, फ़ोटो पर क्लिक कर दें और अपनी जो पिक्स ऐड करना चाहते हैं वो यहाँ से सिलेक्ट कर लें। और सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर इस तरीके से ऐड कर दें और इसे इस तरीके से पूरे पूरे स्क्रीन पर फिट कर दें। अब जहाँ तक ये टू स्टेप हमने स्प्लिट किया था इसके बराबर पिक्स के, यहाँ पर आप इसे इस तरीके से बराबर कर लें। अब गाइस इस पिक पर अपने पर क्लिक कर लें और नीचे आपको ऑप्शन दिखाई देगा एनिमेशन का, एनिमेशन पर क्लिक कर लें। यहाँ थ्री ऑप्शन आपको दिखाई देंगे, इन आउट कम्बो, तो आपने इन पर क्लिक करना है गाइस। इन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके के इफेक्ट आपको दिखाई देंगे। ये फर्स्ट, ये टू, ये थ्री, ये फोर और ये फाइव। तो आपने जो फाइव वाला है ये इनेबल कर लेना है अपनी वीडियो पर। इनेबल करने के बाद गाइस अब जो है आपकी वीडियो क्रिएट हो चुकी है। मैं आपको प्ले करके दिखाऊंगा यहाँ से। तो गाइस देखें, तो इस तरीके से जो है ये वीडियो क्रिएट होती है। बहुत ही ईजी तरीका था, जस्ट मैंने आपको बताया ताकि आपकी वीडियो वायरल हो सके। ये क्लिप आपको कहाँ से मिलेगा गाइस, ये क्लिप आप मुझे इंस्टाग्राम से मांग सकते हैं, मैं आपको वहाँ पर सेंड कर दूंगा। बाकी ये जो क्लिप है आपको और कहीं से नहीं मिलेगा, गूगल से भी नहीं मिलेगा, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके ये मुझसे ले सकते हैं। तो मैं इस तरीके के टिकटॉक ट्रेंड्स और टेक्निकल वीडियोस लेकर आता रहता हूँ गाइस। बहुत ही ज़्यादा वायरल ट्रेंड है। अगर इसके व्यूज़ की बात करें तो ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा व्यूज़ आए हुए हैं वीडियो पर। अगर आप इसे एक्सपोर्ट करना चाहें तो फर्स्ट पर एरो का ऑप्शन आपको दिखाई दे चुका होगा, इस पर क्लिक कर दें, आपकी वीडियो जो है गैलरी में आना स्टार्ट हो जाएगी। तो बहुत ही ईजी तरीका था, मैंने जैसे आपको ट्यूटोरियल बताया इसका। अगर वीडियो अच्छी लगी हो सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर कीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.